किसान भाइयों, अगर आप कोई ऐसी खेती सोच रहे हैं कि जो आपको करोड़पति बना देगी तो आप इस वीडियो पर बिल्कुल सही जगह आए हैं। बस आपको क्या करना है, इस वीडियो को लाइक करना है और वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना है। इस वीडियो में आपको करोड़पति बनने का ये जो वीडियो है, आपको संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में जायफल की खेती के बारे में दी जाएगी। जब आपको जानकारी अच्छे से पता होगी तभी आप खेती कर पाएंगे और लखपति या फिर करोड़पति बन पाएंगे। किसान भाइयों, सबसे पहले हम बात करते हैं जायफल की खेती के बारे में। जी हाँ किसान भाइयों, जायफल की खेती एक ऐसी खेती है जिसके अंदर आपको जायफल तो मिलेगा ही, जिसको आप बेचेंगे, उसके साथ साथ जावित्री भी आपको इसके साथ मिलने वाली है। किसान भाइयों, जायफल बोलते हैं जो इसके अंदर फल निकलता है लाल लाल जो आप देख रहे हैं, इसको javitri बोलते हैं। इसके अंदर जो ब्लैक कलर का होता है उसको बोला जाता है जायफल। किसान भाइयों, जायफल की खेती के बारे में हम आपको आज संपूर्ण जानकारी देंगे। किसान भाइयों, अब मैं आपको बता देता हूं आपको जायफल की खेती करने के लिए सबसे पहले पौधा कौन सा लेना होगा। किसान भाइयों, हमें जो है मादा पौधे का सिलेक्शन करना होगा, यानी कि फीमेल प्लांट हमको लेना है। किसान भाइयों, अब आपको कैसे पता चलेगा कि फीमेल प्लांट कौन सा है? देखिए, आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको देखना है ग्राफ्टेड प्लांट। जी हाँ किसान भाइयों, जो ग्राफ्टेड प्लांट होते हैं, एक तो उन पर फल जल्दी लग जाता है और दूसरा जो है वो फीमेल प्लांट की ग्राफ्टिंग की जाती है, उस प्लांट पर जो टहनी लगाई जाती है वो फीमेल प्लांट की लगाई जाती है। इससे आपको कोई शक नहीं होगा कि ये नर पौधा है। देखिए किसान भैया, अब हम बात करते हैं आपको पौधा कैसे लगाना है। देखिए, बहुत से यूट्यूबर आपको बता देंगे कि पंद्रह बाई पंद्रह पे आप इसका प्लांटेशन करें, लेकिन ये बहुत गलत है। मैंने अपने फ्रेंड से बात करी है जो कि केरला में इसकी फार्मिंग करते हैं। उन्होंने मुझे बताया है कि इसकी खेती तीस बाई तीस फीट पर करनी चाहिए। तीस फीट लाइन से लाइन की दूरी और तीस से फीट जो है हमारी पौधे से पौधे की दूरी होनी चाहिए। अगर इसके पौधे पर छाँव पड़ेगी तो ये पौधा फल नहीं देगा। इसलिए आप बिल्कुल ध्यान रखें कि विश्वास करके जो है आप किसी की बातों पर पंद्रह बाई पंद्रह पे पौधे का प्लांटेशन बिल्कुल से ना कर दें, वरना आप फलों के लिए तरसते रह जाएंगे। किसान भाइयों, अब हम बात करते हैं पौधा कैसे लगाना है। देखिए किसान भाइयों, आपको दो फीट गहरा गड्ढा खोदकर उसके अंदर गोबर की खाद डालकर पौधे को उसमें लगा देना है। पौधा लगाने के बाद आपको एक ध्यान रखना है कि पौधे के जो खाद है वो समय समय पर आपको देते रहना है। किसान भाइयों, ये जो पौधा है हमारा टेम्परेचर 10 डिग्री से माइनस अगर जाता है तो पौधा मर जाता है। इसलिए आपका 10 डिग्री से सैंतालीस डिग्री यानी कि 50 डिग्री तक भी चला जाए तो कोई मुश्किल नहीं है, लेकिन 10 डिग्री से कम जाता है तो पौधा सूखने का चांस हो जाता है। किसान भाइयों, तीन साल के बाद हमारे जायफल के पौधे पर फल लगना शुरू हो जाएंगे, जिससे हमें जायफल तथा जावित्री दोनों मिल जाएंगी। किसान भाइयों, एक किलो फल की कीमत दो सौ साठ रुपये है जायफल की, और जावित्री की कीमत है दो सौ पचास रुपये। किसान भाइयों, इस तरह जो है हम एक एकड़ से तीन लाख पचहत्तर हज़ार रुपये की कमाई करेंगे। किसान भाइयों, आपको इस तरह की वीडियो पसंद है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और एक प्यारा सा कमेंट करें क्या आपको हमारी वीडियो से कुछ मदद मिली है या नहीं। इस तरह की वीडियो हमारे चैनल पर आती रहती है, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें। धन्यवाद।